मेरे प्रियों, खुशी के साथ है, आनन्द के साथ है, पारमेश राप से ब्रतितिन बात करता ना, इसलिए आनन्द के साथ रहना है। कभी कभी सुबह उटने समें बहुती कमजोर होते हैं, जब समस्या को देखते हैं, बहुती हम गबरा जाते हैं, इसलिए हम कमजोर हो जाते हैं, लेकिन पारमेशर का वच्छन हमें मजबूत करता है। इसया 43 अध्याए का उनीसों वच्छन में पारमेशर आज एक वादा देता है, देखो मैं एक नए बात करता हूँ, आपको देखके कहता मेरा बेटा, मेरे बेटी, मैं एक नए बात करता हूँ, पुरानी बातों के ही सोच रहे हैं, बीती वी बातों के ही हब सोच रहे हैं, जो सारी बातों को सोच के बहुत ही गबराहट का साथ रहते हैं परमेशर कहता है क्यूं गबराये वो बीटीवी बातों को देके मेरी बेटी क्यूं इतना निरास हिंता करती हो मैं नई बातों को करूंगा नए हांसिस को दूंगा नहीं बलाई को तुमारे ले करूँगा, नहीं उन्नती को दूँगा, नहीं सारी बात को दूँगा, जब परमेशर कहता है, क्यूं पुरानी बातों को देखे आप चिंतिया करते हैं? सोचेगा, एक चोटी लड़की गुडिया को रखे, पुरानी गुडिया को रखे वो खेल रही है, पिता जी नहीं गुडिया लाने के सम्में, अपनी पुरानी गुडिया को बूल जाती है, तुरंद दवड के जाकर अपने पिता से नहीं गुडिया को ले लेती है, वैसे ही परमीश्वेर कहता है पुरानी बातों को क्यों सोच रहे वो फेक दो उसको मन से उसको दूर करो सारी पुरानी आयादों को और पुरानी बातों को पुरानी गटनाओं को मन से उसको दूर फेको जो बातें पुरानी गटना ये वो सारी बातों को दूर करना चाहिए तुम्हारे मन में उसको रखने के चलते तुम्हारे अंदर खुशी नहीं है आनन्द नहीं है क्योंकि मैं भी तुम्हारे लिए न कुछ नहीं कर पता हूँ उसे फेक दो मैं तुम्हारे लिए नहीं बातों को करूँगा प्रभु कहता है आज आरपन करेंगे परमेश्वर, आज हमारे लिए प्रभु जी, तु नए आसिस को नए बढ़ोतरी को मेरे लिए रखा है, ये शिक को नाम से मैं प्रात्तु करूंगा बोलिए, आज आप प्रात्ना करने से आपका मन में शान्त आ जाएगा, पिता जी जो भी बातों के चल आज मैं प्राप्त करता हूं प्रभु जी, आमेन, आमेन